आप सबी का स्वागत है आज हम एक फ्लेट का वास्तु करने वाले हैं जो अनकंप्लीट है वो फ्लेट धीरे धीरे बन रहा है तो हम उसमें वास्तु करते चले जा रहा हैं ताकि फ्लेट में तोड़ फोड़ करने का जरुत ना पड़े क्यूंकि उस फ्लेट में काफी वास् कि उस फ्लेट को तयार होते होते वास्तु के साथ अगर हम तयार करते हैं तो उसमें तोड़ फोड़ करने का जुरूत ना पड़ेगा और ना ही उसमें कोई प्रॉलम आएगा तो आएए आपको हम दिखाते हैं न्यू फ्लेट जो 9th फ्लोर में क्लाइंट लिया है आप देख सकते हैं ये फ्लेट का ड्राइंग है ये इस्ट एरिया है ये नौर्थ है ये वेस्ट है और ये साउथ है और इस्ट जो है 40 डिगरी नौर्थ के तरब मूब किया है तो फिर इसको हम 16 जोन में विभाजित करने वाले हैं ये इस्ट 40 डिगरी मूब होने के कारण इस्ट यहाँ पर आ गया और ये वेस्ट यहाँ पर आ गया नौर्थ यहाँ पर आ गया और साउथ यहाँ पर आ गया 40 डिगरी पूरा डिगरी को हम घुमाएे हुए हैं जिसके कारण इस्ट में ट्वालेट रुम आया हुँआ है पहला नेगेटिव ये दोनों ट्वालेट रुम जो है ये इस्ट में है ये इस्ट आपका बढ़ा हुआ है और ये नौर्थ इस्ट कट है कट एरिया नौर्थिस्ट है और नौर्थिस्ट में ट्वालेट रूम नहीं होना चाहिए जो यहाँ पर ड्राइंग में नौर्थिस्ट में ट्वालेट रूम आया हुआ है साथी साथ ये area duct बनाया हुआ है काफी देखे, duct है, गढधा है जो south west में नहीं होना चाहिए, गढधा आप देख सकते हैं, ये entrance S4 का entrance है ये भोती lucky entrance होता है, south का, जो अच्छा होता है और एक entrance यहाँ पर है, जो S6 का entrance है जो negative entrance है इस area में ये जो toilet है, ये विसरजन area में है, जो ठीक है यहाँ पर toilet कोई दिकत नहीं करेगा यहाँ पर एक toilet room है, जो आपका south area में आ रहा है ये दो toilet room है, south area में आ रहा है, वो दिकत कर रहा है इस्ट का दो toilet room है, ये दिकत कर रहा है नोर्स इसका टोलेटरूम कभी नहीं होना चाहिए ये टोलेटरूम गंभीर बीमारी को सो करता है और ये एरिया जो कट है ये भी बहुत खराबी करता है इस एरिया में रहने वाला वेक्ती बहुत ही ज़्यादा तकलिफ में रहने वाला होगा लेकिन इस फ्लेट को बनने से पहले ही हम वास्तू treatment करने वाले हैं जिसके कारण बहुत हद तक problem solve हो जाएगा इसका देखें लंबाई ज्यादा है और चोड़ाई कम है जिसके कारण इसका भी हम treatment कोपर का पत्ती से हम करने वाले हैं देखें नोर्थ इस में toilet room नहीं होना चाहिए इसलिए ये toilet room का हम यहां से हम हटवाने वाले हैं और इस्ट में जो toilet room भी नहीं होना चाहिए जिसके कारण kombod को हम थोड़ा से घसकाने वाले हैं ताकि positive zone से हट जाए बाकी हम यहां से ले करके यहां तक इस एरिया पर हम आयताकार हम करने वाले हैं जिसके कारण यहां का जो दोस है जो कट एरिया है वो खतम हो जाए और इस एरिया का जो गड़ा एरिया है वो भी खतम हो जाए यहां का इंट्रेंस बहुत ही लख्की है यह इंट्रेंस इनको बहुत ही रिकबरी करेगा हम नाइन्थ फ्लोर का फर्स में खड़े हैं और यहां पर धलाई होने वाला है यहां पर हम वास्तु ट्रिट्मेंट यह करने वाले हैं कि यह जो फ्लेट है यह आईताकार नहीं है कहीं कहीं कट एरिया है कहीं कहीं कुछ एनर्जी बढ़ा हुआ है तो फर्स में हम कोपर का पत्ती या तार हम बिछवाने वाले हैं और इसको आयता कार रूप में ले के आएंगे आप देख सकते हैं देखे ये कोपर का वायर को हम बांध रहे हैं तकि धाराई से पहले ये कोपर कतार अंदर ही अंदर लग जाए और यहां का जो नेगेटिव एनरजी है वो वेक्ति को ना मिले कि ये कोपर का वायर कि वह आयता कार कर रहे हैं हा यहां से घुमातीजी जाचजी आता हैं